Hello friends, welcome to exam Soch YouTube channel पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम करेंगे lucent के 1000 क्वेश्चन का पार्ट फोर। इसके थ्री पार्ट मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, अगर आपने उन्हें नहीं देखा तो उन्हें आप ज़रूर देखिएगा। ये वीडियो आपके सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो बहुत ही शानदार जबरदस्त होगी। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति द्वारा बुलाया जा सकता है? तो अनुच्छेद 108 के तहत राष्ट्रपति संयुक्त बैठक को बुला सकता है। और संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है। हमारा संविधान कब पूर्ण रूप से लागू हुआ था? 26 जनवरी 1950 को पूरी तरीके से हमारा संविधान लागू कर दिया गया था। नीति आयोग का गठन कब किया गया था? 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग का गठन किया गया था। और नीति आयोग की घोषणा की गई थी 15 अगस्त 15 अगस्त 2014 को नीति आयोग की घोषणा की गई थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। उपाधियों का अंत किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 18 में उपाधियों के अंत के बारे में बताया गया है, आर्टिकल 18 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का प्रावधान किया गया है? तो अनुच्छेद 326 में, आर्टिकल 326 में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा का प्रमुख कौन होता है? लोकसभा का स्पीकर यानी कि लोकसभा का अध्यक्ष लोकसभा का स्पीकर होता है और वर्तमान में लोकसभा स्पीकर ओम बिरला हैं। ब्रिटिश भारत में गवर्नर जनरल के पद के स्थान पर वायसराय पद की स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ अट्ठावन के भारत शासन अधिनियम के दौरान वायसराय पद की स्थापना की गई थी और भारत का पहला वायसराय लॉर्ड कैनिंग बना था। लॉर्ड कैनिंग जो है यह भारत का पहला वायसराय बना था। राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? छह वर्ष होता है दोस्तों, छह वर्ष राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल होता है। और राज्यसभा के सदस्यों की न्यूनतम आयु सीमा कितनी होती है? न्यूनतम आयु सीमा कितनी होती है? राज्यसभा के सदस्यों की न्यूनतम आयु सीमा तीस वर्ष होती है और लोकसभा के सदस्यों की न्यूनतम आयु सीमा पच्चीस वर्ष होती है। लोकसभा व राज्यसभा की संयुक्त बैठक किस अनुच्छेद में उल्लिखित है? तो अनुच्छेद 108 में बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 20 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी को पहले किस राज्य का नाम नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी यानी कि नेफा था? तो अरुणाचल प्रदेश का नाम पहले नेफा हुआ करता था। संपत्ति का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? संपत्ति का अधिकार जो है ये एक विधिक अधिकार है, इलीगल अधिकार है, जो अनुच्छेद 300 का में बताया गया है, अनुच्छेद 300 क्लोज का में बताया गया है। और संपत्ति का अधिकार जो है ये पहले मूल अधिकार था, लेकिन इसे चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा 1978 में इसे वैधानिक अधिकार बना दिया गया।
समानता का अधिकार किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 14 से 18 में समानता का अधिकार बताया गया है। इक्वलिटी का अधिकार जो है यह अनुच्छेद 14 से 18 में बताए गए हैं। बजट किस अनुच्छेद में वर्णित हैं? याद रखिएगा दोस्तों, जो बजट शब्द हैं ये संविधान में कहीं पर भी नहीं बताए गए हैं। संविधान में वार्षिक वित्तीय विवरण बताए गए हैं जो कि अनुच्छेद 112 में बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का संविधान कितने दिनों में निर्मित हुआ था? तो दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन में भारतीय संविधान बनकर तैयार हुआ था और भारतीय संविधान को बनाने में लगभग चौंसठ लाख रुपए का खर्च आया था। लगभग चौंसठ लाख रुपए का खर्च आया था भारतीय संविधान को बनाने में, जो दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह वर्ष का दिन लगा था भारतीय संविधान को बनाने में। प्रथम लोकसभा चुनाव कब हुए थे? उन्नीस सौ इक्यावन बावन में प्रथम लोकसभा चुनाव हुए थे। उच्च सदन किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा राज्यसभा को उच्च सदन कहते हैं और निम्न सदन किसे कहा जाता है? निम्न सदन किसे कहते हैं? लोकसभा को कहते हैं। लोकसभा को निम्न सदन कहा जाता है और उच्च सदन कहते हैं राज्यसभा को, और राज्यसभा को अस्थायी सदन भी कहा जाता है और लोकसभा को अस्थायी सदन कहते हैं। केंद्र और राज्यों के बीच अस्थायी विधायी शक्तियों का वितरण किस अनुसूची में है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र और राज्यों के बीच विधायी शक्तियों का वितरण किस अनुसूची में है? सातवीं अनुसूची में है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना हुई थी 1993 में। अगला क्वेश्चन, शोषण के विरुद्ध अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णित हैं? अनुच्छेद 23 व 24 में वर्णित हैं। अनुच्छेद 23 से 24 में शोषण के विरुद्ध अधिकार बताए गए हैं। वार्षिक वित्तीय विवरण का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 112 में है। अनुच्छेद 161 के तहत क्षमादान का अधिकार किसके पास होता है? राज्यपाल के पास होता है दोस्तों, और राज्यपाल मृत्युदंड को क्षमा नहीं कर सकता है, लेकिन राज्यपाल कुछ क्षमादान शक्तियां होती हैं राज्यपाल के पास, और मृत्युदंड को भारत का राष्ट्रपति क्षमादान दे सकता है। किसी विधेयक को मनी बिल कौन घोषित करता है? लोकसभा अध्यक्ष ये तय करता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है, ये लोकसभा अध्यक्ष तय करता है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक होता है, जो भी पहले हो। संविधान का कौन सा अनुच्छेद जीने के अधिकार से संबंधित है? तो जीवन के अधिकार से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद 21 क्लोज ए है, जो जीवन के अधिकार से संबंधित हैं। संघात्मक व्यवस्था का प्रावधान किस देश से लिया गया है? भारतीय संविधान में संघात्मक व्यवस्था का प्रावधान कनाडा के संविधान से लिया गया है। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को क्या हुआ था? तो राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा जो है इसे अपनाया गया था संविधान सभा के द्वारा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को।
नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में अंतर्राष्ट्रीय शांति व सुरक्षा के लिए प्रावधान दिया गया है? अनुच्छेद इक्यावन में अंतर्राष्ट्रीय शांति व सुरक्षा के लिए प्रावधान बताए गए हैं आर्टिकल इक्यावन में। भारतीय संविधान की प्रस्तावना इनमें से किसका विचार है? पंडित जवाहरलाल नेहरू का विचार है। प्रस्तावना जो है इसे उद्देश्य प्रस्ताव के रूप में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने पेश किया था संविधान सभा में। संविधान के अनुच्छेद सत्रह में किसका प्रावधान किया गया है? तो अनुच्छेद सेवनटीन यानी कि आर्टिकल सेवनटीन जो है इसमें अस्पृश्यता का अंत बताया गया है, छुआछूत का अंत बताया गया है। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए के तहत किस राज्य को विशेष अधिकार दिया गया है? नागालैंड राज्य को विशेष अधिकार दिए गए हैं अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का अनुच्छेद बहत्तर किससे संबंधित है? राष्ट्रपति के क्षमादान की शक्ति से संबंधित है। अनुच्छेद बहत्तर में राष्ट्रपति के क्षमादान शक्तियां बताई गई हैं। सांभर झील कहां पर स्थित है? राजस्थान में स्थित है, जो कि एक खारे पानी की झील है। द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ तक चली थी, में किस इस्पात संयंत्र को जर्मनी के सहयोग से स्थापित किया गया था? तो राउरकेला स्टील प्लांट है जो स्थापित किया गया था जर्मनी के सहयोग से। राउरकेला स्टील प्लांट को स्थापित किया गया था द्वितीय पंचवर्षीय योजना के समय। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान या भरतपुर पक्षी विहार कहां पर स्थित है? राजस्थान राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोप का सबसे बेस्ट बंदरगाह कौन सा है? रॉटरडम बंदरगाह जो है यूरोप का सबसे बेस्ट बंदरगाह है। यूरोप का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश कौन सा है? रूस है दोस्तों। रसिया जो है ये यूरोप का ही नहीं बल्कि विश्व का सबसे बड़ा देश है। भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी सीमा निर्धारित की गई थी? रेडक्लिफ रेखा निर्धारित की गई थी भारत और पाकिस्तान के बीच। भारत के किस राज्य में अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि है? राजस्थान राज्य में है। अगला क्वेश्चन, ग्रीनविच होकर कौन सी मध्यम रेखा गुजरती है? प्रधान मध्यम रेखा यानी कि प्राइम मेरिडियन गुजरती है। सितारा और पृथ्वी के बीच की दूरी मापने का मात्रक क्या होता है? प्रकाश वर्ष होता है। लाइट ईयर में सितारों और पृथ्वी के बीच की दूरी मापी जाती है। पिंपरी किस उद्योग से संबंधित है? पेंसिलिन उद्योग से संबंधित है पिंपरी। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक कहां से कहां तक जाता है? दिल्ली से पाक की सीमा तक जाता है, जो कि एक हज़ार दो सौ छब्बीस किलोमीटर लंबा है। अगला क्वेश्चन है, नीलगिरी और अन्नामलई के बीच स्थित दर्रा जो केरल और तमिलनाडु को मिलाता है, कौन सा दर्रा है? पालघाट का दर्रा है जो नीलगिरी और अन्नामलई के बीच में स्थित है, जो केरल और तमिलनाडु को आपस में जोड़ता है। भारत प्रधान यमोत्तर यानी कि प्राइम मेरिडियन के किस ओर पड़ता है? पूर्व की ओर, ईस्ट की ओर पड़ता है भारत। विश्व का सबसे गहरा गर्त मैरियाना ट्रेंच कहां पर स्थित है? तो मैरियाना ट्रेंच जो है ये सबसे गहरा गर्त है विश्व का, जो कि पश्चिमी प्रशांत महासागर में स्थित है। पश्चिमी प्रशांत महासागर में स्थित है मारियाना ट्रेंच। किस पर्वतमाला को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है? पश्चिमी घाट को सह्याद्री के नाम से जानते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य अपने अक्ष पर किस तरह घूमता है? पूरब से पश्चिम की ओर सूर्य अपने अक्ष पर घूमता है, पूरब से पश्चिम की ओर। सौरमंडल का पांचवा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो पृथ्वी है दोस्तों, अपना पृथ्वी जो है इस सौरमंडल का पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है और पृथ्वी को नीला ग्रह भी कहा जाता है क्योंकि पृथ्वी के लगभग 70 परसेंट भाग पर पानी ही पानी है। कराकोरम उच्च मार्ग किन दो देशों को जोड़ता है? पाकिस्तान और चीन को आपस में जोड़ता है कराकोरम उच्च मार्ग। एलमिस्टी ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? पेरू देश में स्थित है एलमिस्टी ज्वालामुखी। एशिया में विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? पमीर का पठार जो है ये एशिया का सबसे ऊंचा पठार है, पमीर का पठार। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के बीच कौन सा स्थल मंडल स्थित है? पनामा स्थित है उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के बीच पनामा नहर स्थित है, पनामा नहर स्थित है। इटली की गंगा किस नदी को कहा जाता है? पो नदी को कहते हैं दोस्तों, पो नदी को इटली की गंगा कहा जाता है। उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास के मैदान क्या कहलाते हैं? प्रेयरी कहलाते हैं। किस महासागर में द्वीपों की संख्या सर्वाधिक है? प्रशांत महासागर में द्वीपों की संख्या सबसे ज्यादा है। प्रशांत महासागर में द्वीप सबसे ज्यादा पाए जाते हैं। दक्षिणी अमेरिका में अर्जेंटीना में विस्तृत घास के मैदान को क्या कहा जाता है? पंपास कहते हैं। अगला क्वेश्चन, एल नीनो जलधारा कहाँ पर प्रकट होती है? पेरू के तट पर प्रकट होती है। एल नीनो जो जलधारा है ये पेरू के तट पर प्रकट होती हैं, शुरू होती हैं। भारत में पहला कृषि विज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थापित हुआ था? पुदुचेरी में भारत का पहला कृषि विज्ञान केंद्र स्थापित किया गया था पुदुचेरी में। बांग्लादेश में गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है? पद्मा नदी के नाम से जानते हैं बांग्लादेश में गंगा नदी को। मध्य अक्षांशीय घास के मैदान हैं पंपास और स्टेपीज हैं। इटली में चावल के लिए कौन सी नदी घाटी प्रसिद्ध है? पो नदी घाटी प्रसिद्ध है। इटली में चावल की सबसे ज्यादा पैदावार पो नदी घाटी में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉयड बैराज कहां पर स्थित है? तो लॉयड बैराज जो है ये पाकिस्तान में स्थित है। कौन सा दर्रा कुल्लू मनाली को आपस में जोड़ता है? रोहतांग दर्रा है जो कुल्लू मनाली को आपस में जोड़ता है, रोहतांग दर्रा है। ग्रीनलैंड की खोज किसने की थी? रॉबर्ट पियरी ने ग्रीनलैंड की खोज किया था, रॉबर्ट पियरी ने। दक्षिण अमेरिका में लैंडलॉक्ड यानी कि स्थलबद्ध देश कौन से हैं? पराग्वे और बोलीविया जो हैं ये दक्षिण अमेरिका के लैंडलॉक्ड देश हैं। प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को कौन सी नहर आपस में जोड़ती हैं? तो पनामा नहर है जो प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को आपस में जोड़ती हैं। Next question, Valmiki national park कहां पर स्थित है? पश्चिमी चंपारण बिहार में स्थित है।
गोल्डन फाइबर यानी कि सुनहरा रेशा के रूप में किसे जाना जाता है? तो पटसन को सुनहरा रेशा कहते हैं, पटसन को यानी कि जूट को। भारत की सीमा किस किस देश के साथ लगती है? पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, म्यांमार और बांग्लादेश के साथ भारत अपनी सीमा साझा करता है। असली सीमा साझा करता है कुल सात देशों के साथ, जो आप अभी देख चुके हैं। और इसके अलावा दोस्तों दो जलीय सीमा साझा करता है, दो देशों के साथ भारत जलीय सीमा साझा करता है, जिनमें श्रीलंका है, श्रीलंका और म्यांमार देश हैं। कौन सी पर्वतमाला सह्याद्री के नाम से जानी जाती है? तो पश्चिमी घाट है दोस्तों, जो सह्याद्री के नाम से जानी जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थालघाट दर्रा और भोरघाट दर्रे किस पर्वतमाला में स्थित हैं? पश्चिमी घाट पर्वतमाला में स्थित हैं। जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय भारत के वायसराय कौन थे? लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे दोस्तों। लॉर्ड चेम्सफोर्ड जो हैं जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय भारत के वायसराय थे। और जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो याद रखिएगा 13 अप्रैल 1919 को, 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। और कहां पर हुआ था? तो अमृतसर में हुआ था। अमृतसर में, पंजाब के अमृतसर में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। और जनरल डायन ने गोली चलाने का आदेश दिया था जलियांवाला बाग हत्याकांड में। प्लासी का युद्ध किनके मध्य हुआ था? रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला के बीच प्लासी का युद्ध हुआ था। और कब हुआ था? पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी का युद्ध हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 28 दिसंबर 1885 को ए ओ ह्यूम के द्वारा कांग्रेस की स्थापना की गई थी 28 दिसंबर 1885 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में स्थानीय स्वशासन के जनक कौन हैं? लॉर्ड रिपन को भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक माना जाता है, लॉर्ड रिपन को। बारदोली आंदोलन से कौन संबंधित हैं? सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं जो संबंधित हैं। और 1928 में बारदोली आंदोलन हुआ था। कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? 1885 में हुआ था दोस्तों। 1885 में कांग्रेस की स्थापना हुई और उसी समय इसका प्रथम अधिवेशन भी हुआ था। साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो 3 फरवरी 1928 ईस्वी को साइमन कमीशन भारत आया था, 3 फरवरी 1928 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की स्थापना किसने की थी? सर सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की स्थापना किया था, सर सैयद अहमद खान ने। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लॉर्ड डलहौजी ने किस जगह को चेरी की उपाधि दी थी? अवध शहर को चेरी कहा था लॉर्ड डलहौजी ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयबजी कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष बने थे। खिलाफत आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? 1919 में, 1919 में खिलाफत आंदोलन की शुरुआत हुई थी। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? मदन मोहन मालवीय बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक थे।
अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग था दोस्तों। लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ सत्तावन के समय भारत का गवर्नर जनरल था। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौरी चौरा कांड के बाद कौन सा आंदोलन समाप्त कर दिया गया? असहयोग आंदोलन था जो समाप्त कर दिया गया था। लॉर्ड कर्जन द्वारा बंगाल विभाजन का मुख्य कारण क्या था? फूट डालो शासन करो मुख्य कारण था बंगाल विभाजन का, फूट डालो और शासन करो। भारत के प्रथम वायसराय कौन थे? लॉर्ड कैनिंग जो हैं ये भारत के पहले वायसराय थे। कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट थी दोस्तों। और ये कलकत्ता में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था 1917 में, इसकी पहली अध्यक्ष बनी थी, प्रथम महिला अध्यक्ष बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, काला पानी किस जेल का अन्य नाम है? सेलुलर जेल का अन्य नाम है काला पानी जो है सेलुलर जेल को कहा जाता था। स्वराज पार्टी की स्थापना मोतीलाल नेहरू के साथ किसने की थी? चित्तरंजन दास ने किया था। चित्तरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने मिलकर स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। लाला लाजपत राय की मृत्यु किस आयोग के विरोध के करने की वजह से हुई थी? तो साइमन कमीशन था जिसके विरोध में लाला लाजपत राय की मृत्यु हुई थी, साइमन कमीशन की वजह से। उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड माउंटबेटन। उन्नीस सौ सैंतालीस के समय यानी कि भारत की आज़ादी के समय लॉर्ड माउंटबेटन भारत के वायसराय थे। प्लासी के युद्ध के बाद बंगाल का नवाब कौन था? सिराजुद्दौला था। जब प्लासी का युद्ध हुआ था उस समय बंगाल का नवाब कौन था? सिराजुद्दौला था। अगला क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना अठारह ईस्वी में लंदन में किसके द्वारा की गई थी? दादा भाई नौरोजी के द्वारा ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना अठारह में की गई थी। किनके द्वारा सिविल सेवाओं में सुधार और आधुनिकीकरण किया गया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा किया गया था। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किस वायसराय के द्वारा पास किया गया था? वायसराय लिटन के द्वारा वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पारित किया गया था लॉर्ड लिटन के द्वारा। कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? 24 मार्च 1946 ईस्वी को कैबिनेट मिशन भारत आया था। अगला क्वेश्चन, गांधी इरविन समझौता किस गोलमेज सम्मेलन के बाद हुआ था? प्रथम गोलमेज सम्मेलन के बाद गांधी इरविन समझौता हुआ था। उन्नीस ईस्वी में द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत के दौरान भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड लिनलिथगो जो था, ये द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भारत का वायसराय था। कांग्रेस छोड़ने के बाद नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने कौन से संगठन का गठन किया था? ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ पैंतालीस में कांग्रेस को छोड़ने के बाद। कांग्रेस के किस अधिवेशन में सबसे पहले वंदे मातरम राष्ट्रीय गीत को गाया गया था? तो कांग्रेस का जो कोलकाता अधिवेशन हुआ था अठारह सौ छियानवे में, इसमें सबसे पहले राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को गाया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस शब्द किसके कहने पर रखा गया था? दादा भाई नौरोजी के कहने पर रखा गया था और दादा भाई नौरोजी को भारत का ग्रांड में grand old man of India कहते हैं दादा भाई नौरोजी को। गांधी जी को किस वर्ष कैसर हिंद की उपाधि दी गई थी? कैसर हिंद की उपाधि गांधी जी को 1915 में 1915 में दी गई थी। बंगाल विभाजन के समय भारत के वायसराय कौन थे? लॉर्ड कर्जन बंगाल विभाजन के समय भारत के वायसराय थे। आराम हराम है का नारा किसने दिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिया था। स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रगान गाया गया था? तो कांग्रेस का जो 1911 ईस्वी में कलकत्ता अधिवेशन हुआ था, इसमें सबसे पहली बार राष्ट्रगान जनगण मन को गाया गया था और इस अधिवेशन के अध्यक्ष थे पंडित बिशन नारायण धर, इस अधिवेशन के अध्यक्ष थे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का लखनऊ से नेतृत्व किसने किया था? बेगम हजरत महल ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था लखनऊ से बेगम हजरत महल ने। इस अधिवेशन में असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पारित हुआ था, कलकत्ता अधिवेशन में पारित हुआ था। कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? सरोजिनी नायडू थी और ये 1925 में कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी। 1925 में सरोजिनी नायडू, जो कि उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की आज़ादी से पहले छह वर्षों तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? अबुल कलाम आजाद थे। लॉर्ड डलहौजी द्वारा 1848 ईस्वी में किस नीति को लागू किया गया था? हड़प की नीति को लागू किया गया था। लॉर्ड डलहौजी के द्वारा 1848 ईस्वी में हड़प की नीति को लागू किया गया था। दूसरे गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी के साथ कौन सी महिला शामिल हुई थी? सरोजिनी नायडू शामिल हुई थी। भारत के सबसे अधिक समय तक पीएम के रूप में किसने कार्य किया था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू सबसे अधिक समय तक भारत के प्रधानमंत्री थे। ये 10 वर्षों तक भारत के प्रधानमंत्री थे। दो बार भारत के प्रधानमंत्री बने थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला के साथ किसने धोखेबाजी की थी? मीर जाफर और लतीफ़ खान ने धोखेबाजी किया था। किसने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं, जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं। ब्रिटेन जाकर लोगों से मिलने के लिए महात्मा गांधी जी को किसने प्रेरित किया था? गोपाल कृष्ण गोखले ने प्रेरित किया था। अखिल भारतीय सिविल सेवाओं का जनक किसे कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को अखिल भारतीय सिविल सेवाओं का जनक कहते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1917 ईस्वी के कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में अध्यक्ष कौन थे? एनी बेसेंट थी, जो कि कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष बनी थी। भारत में सती प्रथा उन्मूलन में किस गवर्नर जनरल का मुख्य स्थान रहा है? तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक का मुख्य स्थान था सती प्रथा को अंत करने में। सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? ज्योतिबा फूले ने किया था 1972 में। खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता अबुल बारी किससे संबंधित हैं? देवबंद स्कूल से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने किस अंग्रेजी साप्ताहिक समाचार पत्र का संपादन किया था? तो यंग इंडिया है जिसका संपादन शुरू किया था महात्मा गांधी ने। लाला लाजपत राय पर किए गए लाठी चार्ज के विरुद्ध में अंग्रेज अधिकारी जॉन सैंडर्स की हत्या कहां पर कर दी गई थी? लाहौर में कर दी गई थी। हम या तो भारत को आज़ाद करेंगे अथवा इस प्रयास में अपनी जान दे देंगे, ये नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी ने दिया था। पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? लाला हरकिशन लाल और दयाल सिंह मजीठिया के द्वारा पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड लिटन के शासनकाल में भव्य दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था, जिसमें विक्टोरिया को कौन सी उपाधि प्रदान की गई थी? कैसर हिंद की उपाधि प्रदान की गई थी विक्टोरिया को दिल्ली दरबार में। किस आंदोलन के दौरान गांधी जी को सर्वप्रथम महात्मा कहा गया था? चंपारण आंदोलन के दौरान सर्वप्रथम गांधी जी को महात्मा कहा गया था चंपारण आंदोलन के दौरान। भारत सेवक समाज की स्थापना किसने और कब की थी? तो गोपाल कृष्ण गोखले ने 1905 में 1905 में भारत सेवक समाज की स्थापना किया था गोपाल कृष्ण गोखले ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारदोली सत्याग्रह के दौरान बंबई प्रेसिडेंसी का गवर्नर कौन था? सेल्सी ले, लेस्ली बेंसन था दोस्तों। लेस्ली बेंसन जो है बंबई प्रेसिडेंसी का गवर्नर था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन में वर्ष 1945 में सुभाष चंद्र बोस को कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। ये त्रिपुरी कहाँ पर स्थित हैं? मध्य प्रदेश के जबलपुर में स्थित हैं। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी के ठीक पहले भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन थे। और चक्रवर्ती राजगोपालाचारी जो हैं ये भारत के पहले गवर्नर जनरल थे। भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? चक्रवर्ती सी राजगोपालाचारी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, महारानी विक्टोरिया को घोषणा को इलाहाबाद दरबार में किसने पढ़ा था? महारानी विक्टोरिया का जो घोषणा पत्र था उसे पढ़ा था लॉर्ड कैनिंग ने इलाहाबाद में। महात्मा गांधी ने प्रथम नागरिक अव-, अवज्ञा आंदोलन किस घटना के पश्चात प्रारंभ किया था? तो साइमन कमीशन के कारण महात्मा गांधी ने प्रथम नागरिक अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की थी साइमन कमीशन के विरोध में।
अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रथम आभास कहाँ पर हुआ था? बैरकपुर में हुआ था उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को। धोंधू पंत को किस लोकप्रिय नाम से जाना जाता है? तो नाना साहब को धोंधू पंत के नाम से जानते हैं, नाना साहब को। अगला क्वेश्चन, उन्नीस सौ ईस्वी में इंडिपेंडेंट लेबर लेबर पार्टी की स्थापना किसने की थी? डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना किया था 1936 में। इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किया था। तिलक ने यह घोषणा की, स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। तो 1916 में इन्होंने ये घोषणा किया था 1916 में। कौन सा वायसराय अपनी अंडमान यात्रा के दौरान एक कैदी का शिकार हो गया था? तो लॉर्ड मेयो था दोस्तों, अठारह सौ बहत्तर में एक कैदी का शिकार हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलोनाइजेशन बिल के विरुद्ध सशक्त आंदोलन चलाने वाले किस भारतीय राजनेता को मांडले जेल में बंद किया गया था? तो लाला लाजपत राय हैं जिन्हें बंद किया गया था। सांची के स्तूप को किसने बनवाया था? सम्राट अशोक के द्वारा सांची के स्तूप का निर्माण किया गया था सम्राट अशोक के द्वारा। पोंगल त्यौहार उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तमिलनाडु राज्य में पोंगल त्यौहार मनाया जाता है तमिलनाडु राज्य में। अशोक के प्राचीन शिलालेख किस भाषा में लिखे गए थे? प्राकृत भाषा में अशोक के प्राचीन शिलालेख जो हैं प्राकृत भाषा में लिखे गए थे। जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर कौन थे? महावीर थे दोस्तों, महावीर स्वामी जो हैं ये जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शासक कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स दिल्ली में अलाई मीनार बनवाया था? तो अलाउद्दीन खिलजी है जिसने अलाई मीनार को बनवाया था, अलाउद्दीन खिलजी ने। नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण किसने करवाया था? कुमार गुप्त प्रथम ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई थी कुमार गुप्त प्रथम ने। कुतुब मीनार का निर्माण कार्य किसने पूरा किया था? इल्तुतमिश के द्वारा कुतुब मीनार का निर्माण कार्य पूरा कराया गया था और कुतुब मीनार की शुरुआत कराई थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। विजयनगर साम्राज्य कहाँ पर स्थित है? हम्पी कर्नाटक में स्थित था। विजयनगर साम्राज्य जो था वर्तमान समय में हम्पी कर्नाटक में स्थित था। महाराष्ट्र का लोक नृत्य क्या है? लावड़ी है दोस्तों, लावड़ी जो है ये महाराष्ट्र का लोक नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा अढ़ाई दिन झोपड़े को बनवाया गया था कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। और ये जो अढ़ाई दिन का झोपड़ा है ये कहाँ पर स्थित है? अजमेर में स्थित है। अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा गुप्त शासक बीड़ा वादक में निपुण था? तो समुद्रगुप्त है जो बीड़ा वादक में निपुण था। और ये हमें कैसे पता चलता है? क्योंकि समुद्रगुप्त के जो सिक्के थे उस पर इसे बीड़ा बजाते हुए अंकित किया गया है।
कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? ओडिशा के पुरी में स्थित है कोणार्क का सूर्य मंदिर, जिसे सूर्य मंदिर भी कहते हैं। सबरीमाला मंदिर किस राज्य में स्थित है? केरल में स्थित है। सिकंदर व पोरस के बीच किस नदी के तट पर युद्ध हुआ था? झेलम नदी के तट पर युद्ध हुआ था और इस युद्ध को हाइडे स्पीच का युद्ध के नाम से जानते हैं, जो कि 326 ईसा पूर्व में हुआ था। अकबर के राजस्व मंत्री कौन थे? राजा टोडरमल जो हैं, ये अकबर के राजस्व मंत्री यानी कि वित्त मंत्री थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो की खुदाई में प्राप्त स्नानागार का आकार कैसा है? आयताकार है। स्नानागार जो पाए गए हैं मोहनजोदड़ो में, उसका आकार आयताकार है। एकता प्रथा की शुरुआत किसने की थी? इल्तुतमिश ने किया था। चोल वंश का संस्थापक कौन था? विजयालय था दोस्तों। विजयालय, विजयालय जो है ये चोल वंश का संस्थापक था। किस राज्य वंश ने हत्या कर सत्ता हथियाई तथा जिसका अंत भी हत्या के द्वारा हुआ था? तो शुंग वंश था दोस्तों, और शुंग वंश को हत्या वंश भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन, सिराजुद्दौला के साथ अंग्रेजों ने कौन सी संधि की थी? अलीनगर की संधि किया था 9 फरवरी सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी को सिराजुद्दौला के साथ अंग्रेजों ने अलीनगर की संधि की थी। नखलिस्तान सिंधु सभ्यता किस स्थल को कहा जाता है? मोहनजोदड़ो को कहते हैं। हड़प्पा के किस नगर को सिंध का बाग कहा जाता है? तो मोहनजोदड़ो को सिंध का बाग कहा जाता है, मोहनजोदड़ो को। हड़प्पा के लोग कौन सी फसल में सबसे आगे थे? कपास को उगाने में सबसे आगे थे हड़प्पावासी। अगला क्वेश्चन है, आग में पकी हुई मिट्टी को क्या कहा जाता था? तो टेराकोटा कहते थे। हड़प्पा काल में टेराकोटा कहा जाता था आग से पकी हुई मिट्टी को। द्वितीय जैन महासभा का आयोजन कब और कहां पर किया गया था? तो छठी शताब्दी में 512 ईस्वी में वल्लभी गुजरात में किया गया था। जैन तीर्थकर ऋषभदेव का प्रतीक चिन्ह क्या था? सांड था। जैन तीर्थकर पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह क्या था? सर्प था दोस्तों, सांप था। कश्मीर के मार्तंड मंदिर के संस्थापक कौन थे? ललित, ललितादित्य मुक्तिपीठ जो हैं, इन्होंने मार्तंड मंदिर की स्थापना की थी, इसकी स्थापना, इसका निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पाकालीन सभ्यता मानव इतिहास के किस युग से संबंधित हैं? कांस्य युग से संबंधित हैं। भगवान बुद्ध को निर्वाण कहाँ पर प्राप्त हुआ था? कुशीनगर, कुशीनारा में भगवान बुद्ध को निर्वाण प्राप्त हुआ था चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। अंग्रेजों का सबसे पहला संघर्ष किस मुगल सम्राट के साथ हुआ था? अंग्रेजों के साथ औरंगजेब के साथ हुआ था और औरंगजेब को आलमगीर भी कहा जाता है। अशोक के समय बिक्री कर के रूप में मूल्य का कितना भाग वसूला जाता था? दसवां भाग वसूला जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तैमूर के आक्रमण के समय भारत पर किस वंश का शासन था? तुगलक वंश का शासन था भारत पर। सुत्त पिटक किस धर्म का महत्वपूर्ण ग्रंथ है? तो बौद्ध धर्म का महत्वपूर्ण ग्रंथ है सुत्त पिटक। कुषाण वंश का अंतिम शासक कौन था? वासुदेव था।
किस चीनी जनरल ने कनिष्क को हराया था? तो पान चाओ था जिसने कनिष्क को हराया था। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? कुमार गुप्त प्रथम ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किया था, कुमार गुप्त प्रथम ने। स्कंदगुप्त ने पर्णदत्त को कहाँ का गवर्नर नियुक्त किया था? सौराष्ट्र का गवर्नर नियुक्त किया था। अगला क्वेश्चन है, किस चीनी यात्री को वर्तमान शाक्यमुनि या यात्रियों में राजकुमार कहा जाता है? तो हेंग सोंग को कहते हैं और ये हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। पल्लव वंश का संस्थापक कौन था? सिंह विष्णु पल्लव वंश का संस्थापक था। पल्लव वंश का अंतिम शासक कौन था? तो राइट आंसर अपराजित हो जाएगा। अपराजित जो था ये पल्लव वंश का अंतिम शासक था। चालुक्य वंश की राजधानी यानी कि कैपिटल क्या थी? मान्यखेड़ थी चालुक्य वंश की राजधानी। साइमन कमीशन का वो कौन सा सदस्य था जो बाद में ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बना था? तो क्लेमेंट एटली था जो बाद में ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बना था, क्लेमेंट एटली था। और भारत की आज़ादी के समय भी क्लेमेंट एटली प्रधानमंत्री थे ब्रिटेन के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राजवंश के दौरान महाबलीपुरम के मंदिर स्थापित हुए थे? पल्लव राजवंश के दौरान महाबलीपुरम के मंदिर का निर्माण करवाया गया था। कुतुबुद्दीन ऐबक का लोकप्रिय उपनाम क्या है? लाख भक्त से दोस्तों कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख भक्त कहा जाता है क्योंकि ये लाखों में दान करता था। और कुतुबुद्दीन ऐबक को पील भक्ष भी कहते हैं, पील भक्ष भी कहा जाता है। कुतुबुद्दीन ऐबक को पील भक्ष भी कहते हैं क्योंकि ये हाथियों का दान भी करता था। सल्तनत काल में बड़े पैमाने पर नहरों का निर्माण किसने करवाया था? सुल्तान फिरोज शाह तुगलक ने करवाया था। बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी किस भाषा में लिखी थी? तुर्की भाषा में लिखा था। तुजुक ए बाबरी जो हैं ये तुर्की भाषा में लिखे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत की सीमा का सर्वाधिक विस्तार किस सुल्तान के समय में हुआ था? मोहम्मद बिन तुगलक के समय दिल्ली का दिल्ली का विस्तार सबसे ज़्यादा हुआ था मोहम्मद बिन तुगलक के समय। बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त के रूप में इस्तमरारी बंदोबस्त का सूत्रपात किस गवर्नर जनरल ने किया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था। 1931 ईस्वी में महात्मा गांधी ने किस वायसराय के साथ बातचीत कर समझौता किया था? लॉर्ड इरविन के साथ बातचीत करके 1931 में महात्मा गांधी ने समझौता किया था 1931 में। अकबर ने इबादत खाना की स्थापना कहाँ की थी? फतेहपुर सीकरी में 1575 ईस्वी में सम्राट अकबर ने इबादत खाना की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिल्ली की सीमा का सर्वाधिक विस्तार किस सुल्तान के समय में हुआ था? मोहम्मद बिन तुगलक के समय में दिल्ली की सीमा का सर्वाधिक विस्तार किया गया था मोहम्मद बिन तुगलक के समय में शासनकाल में। प्रथम पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? कृषि क्षेत्र का विकास प्रथम पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था। 2011 की जनगणना में भारत का लिंगानुपात क्या था? 943 था। और लिंगानुपात कहते हैं 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या को लिंगानुपात कहा जाता है। और 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग 943 भारत का लिंगानुपात है। गरीबी हटाओ का नारा किसने दिया था? इंदिरा गांधी ने गरीबी हटाओ का नारा दिया था, जो कि भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी थी।
एसबीआई का पूरा पूरा नाम क्या होता है? SBI Imperial Bank of India SBI का पूर्व नाम था, यानी कि पहले एसबीआई का नाम इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया हुआ करता था और अब क्या है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है। भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है? मिश्रित अर्थव्यवस्था है। भारत की अर्थव्यवस्था मिश्रित अर्थव्यवस्था है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचवर्षीय योजना कहाँ से ली गई है? यूएसएसआर पूर्व सोवियत संघ यानी कि रूस से पंचवर्षीय योजना को भारतीय संविधान में लिया गया है। एक सौ एकवा संविधान संशोधन अधिनियम किससे संबंधित है? जीएसटी से संबंधित है। और एक सौ एकवा संविधान संशोधन जो है ये 2017 में किया गया था, 2017 में। और जीएसटी सबसे पहले किस राज्य में लागू किया गया था? तो असम राज्य में सबसे पहले जीएसटी को लागू किया गया था। और जीएसटी भारत में सबसे पहले कब लागू किया गया था? तो याद रखिएगा एक जुलाई, एक जुलाई 2017 को सबसे पहले जीएसटी लागू किया गया था असम में 1 जुलाई 2017 को। दोस्तों आई होप कि आपको वीडियो पसंद होगी। अगर आपको वीडियो पसंद है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो डालें उसके नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसे लगी एंड कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको इसका नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो हम इसका नेक्स्ट पार्ट जरूर बनाएंगे। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।